हेलो दोस्तो स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चानल पे और आप सब लोग ठीक होंगे जैसा कि आप सब जानते हैं कि पिछल साल पांडमिक में लोगों ने घर में ही एक्सिसाइस की है ताकि वो फिट रह सके और इसी वज़े से होम जिम्स बहुत जादा बढ़ गए हैं यानि कि लोग अपने घरों में अपने फेवरेट मशीन्स एक्सिसाइस मशीन्स यूज़ करना चाहते हैं और वो खरीद रहे हैं वो ट्रेटमिल्स जो उन्हें बहुत जादा पसंद हैं जो बहुत जादा एफेक यह सिरफ आपको डेंजर और इंकन्वीनियन्स से ही नहीं बचाते यहां तक कि आपको घर से बाहर जाने की भी जूरत नहीं है चाहे कैसा भी बाहर वैदर हो आप अराम से अपना घर में एसी ओन करके एक्सिसाइस कर सकते हैं अपना टीवी देखते देखते एक्सिसाइस क चाहिए होता है जो उनके नीज के लिए बहुत ही जादा अच्छा हो या एक एजली अजेस्टेबल इंकलाइन सेटिंग चाहिए होती है ट्रेड में ताकि वो अपना अक्टिव कोचिंग प्रोग्राम बहुत ही असानी से कंप्लीट कर सकें जैसे कि सब डिफरिंड होते है इसलिए हम आज आपके लिए फाइफ वेस्टेड में लाएं हैं जो कि आपके बजट में भी हैं और आपके फिटनेस गोल्स को असानी से अचीव करने में मदद करेंगे मैं होप करूँगी कि इस लिस्ट को देखने के बाद आप लोग अपनी अग्जाक्ट फिटनेस ट्रेडमिल मशीन को चूज कर पाएं ताकि आप शेप में रह सकें और फिट रह सकें और अपने फिटनेस गोल्स को बहुत ही असानी से घर बैठ बैठे अचीव कर सकें एक क्विक कंपारिजन देख लेते हैं और देख लेते हैं कि इस वीडियो में आज हम लोग किन मशीन के बारे में बात करने वाले हैं तो सबसे पहले है को काटो CTM 101 जिसकी मोटर पावर 2.5 हप है और पीक इसकी 5 हप मोटर पावर है माक्स वेट यह जो यूजर का जहल सकती है वो है 120 कजी माक्स स्पीड इसकी 14.8 किलोमेटर पर आर है और रेटिंग इसकी 4.5 है आउट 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 दूसरी मशीन है पावर माक्स TD M1 A1 सीरीज जिसकी मोटर पावर है 2.0 HP माक् इसकी 14 किलोमेटर पर आर है और रेटिंग है इसकी 4.5 आउट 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 आ पर सकती है वो है 100 kg, maximum speed 10 km per hour और ratings है 4.5 out of 5. Last but not the least, Kocato WP100 जिसकी motor power 4.5 hp है, consumer का weight जो ये ले सकती है वो है 120 kg, maximum speed इसकी सिरफ 8 km per hour है और ratings है इसकी 4.5 out of 5. तो बिना किसी देरी के हम अपनी वीडियो शुरू करते हैं और next जो हमारी सबसे पहली treadmill है उसके बारे में बात करते हैं. एक treadmill खरीदने से पहले हमें पता होना चाहिए उस treadmill की specifications क्या है, वो product क्यों use किया जा सकता है, कैसे use किया जा सकता है, और कुछ points होते हैं जिनका हमें हमेशा ध्यान रखना चाहिए. जैसे कि सबसे पहले हमें एक treadmill में build quality देखने चाहिए, तो इस treadmill की build quality बहुत high quality alloy steel material से बना है, इस वजह से ये treadmill बहुत ही जादा durable और stable है, और 120 kg of user weight ले सकती है. Next, motor type, इसका motor type DC motor है, long lasting DC motor है, 2.5 HP, powerful है और बहुत ही जादा smoothly run करती है बिना किसी voice के. Speed, अगर हम इसकी speed के बारे में बात करें, तो इसकी speed 0.8 HP से लेके 14.8 km per hour तक जाती है, जो कि बहुत ही जादा sufficient है, अगर एक इनसान इस treadmill को running के लिए use करना चाहिए तो. Fourth है, inclination. ये treadmill आपको manual inclination offer करती है, जो कि up to three levels incline हो सकता है और बहुत ही जादा suitable है, athletes के लिए, runners के लिए और normal people के लिए. इसमें एक shock absorption और deck dimension feature है, यानि कि ये machine shock reducing feature के साथ बनी है, और इसका running surface 16.5 x 49.6 inches का है, जो कि बहुत ही जादा comfortable है runners के लिए. Foldable है, जो को Kato CTM 101 stainless steel machine है, ये बहुत ही जादा space saving design को ध्यान में रखते हुए बनी है, और इसमें soft drop system है, जो कि machine को बहुत ही जादा easily fold करने में help करता है, और आपके घर में ये कम जगाले इसका ध्यान रखता है. Moveable है, इसमें transportation wheels attached है machine में ताकि आप इसको एक room से दूसरे room तक ले जा सके, इसमें 5 inches का LCD console है, जिसमें buttons हैं जो आप use कर सकते हैं और drag कर सकते हैं, अपनी speed, calories, distance, pulse rate, साथी साथ USB port भी है इसमें, और MP3 players provided है console में, bottle holder भी है इसमें. Safety को ध्यान में रखते हुए, इस machine में आपको magnetic pin मिलेगी, जो कि एक safety clip कहा जाता है, जब आप उसको अपने कपड़ों पे लगा लें, अपने clothes पे लगा लें, और अगर by mistake आपका पैर फिसल जाता है, तो ये machine automatically रुख जाएगी, ये sense कर लेगी आपको गिरते हुए, और heart rate measurement system है, आप जैसे ही handrail पर अपने hand रखेंगे, तो ये sense कर लेगी आपकी heart rate को, और अपने tracking function से ये आपको show करेगी, कि आपका heart rate क्या चल रहा है, warranty की अगर बात करें, तो इसमें 3 years की motor warranty है, 1 year की parts पर warranty है, और lifetime warranty है, frames पर pre-installed workout programs है, इसमें 12, अब हम इसके key features देख लेते है जैसे कि मैंने आप से कहा, 3 year motor warranty है, 12 months part पर warranty है, lifetime body warranty है, running surface इसका 420 x 1200 mm है, 3 level का manual incline है, 120 kg ये weight ले सकती है, jogging करनी है, अगर तो 90 kg weight होना चाहिए, और walking के लिए 120 kg, metal crown curler से इसकी belt बनी है, और बहुत ही जादा focus है, jogging के लिए बहुत ही जादा असान है, और less noise produce करती है, speed इसकी 0.8 to 14.8 km पर आर है, 5 inch का LCD display है, additional features में आप UD और USB input मिल जाएगा, बहुत ही जादा असान है installation में, high torque DC motor है, 2.5 HP continuous और 5 HP peak motor है, foldable design है, और बहुत ही जादा easily transportable है, अब हम इसके pros and cons देख लेते हैं, तो जो चीज़े मुझे अच्छी लगी इस treadmill के बारे में वो है कि इसकी 2.5 HP DC motor है, और 20 kg weight ये ले सकती है, speed इसकी अच्छी है, 14.8 km पर आर, जो heart rate monitor handrails पर है, वो बहुत ही जादा अच्छा है, एक protection clip provide करती है ये treadmill, super shock lowering feature भी added है, 5 inch का LCD display ह manual inclination है, जो की 3 degrees तक incline हो सकता है, 12 preset programs है exercise के लिए, foldable है, USB port है, MP3 है, bottle holder है, transportation wheels है, और 3 plus 1 year की lifetime warranty है, जो चीज़े मुझे इसमें लगा की add होनी चाहिए थी, या अच्छी नहीं लगी वो ये है कि इसमें manual inclination की जगा auto inclination होना चाहिए था, और ये machine calories or distance का accurate record प्रवाइड नहीं करती है, okay, so अब हम अपनी next treadmill के बारे में बात करते हैं, जो है powermax fitness 3D M1 A1, powermax fitness 3D M1 A1 series बहुत ही ज़्यादा light है, foldable है, और electrical treadmill है, इसमें 3.0 HP motor running machine है, जो की perfect है home workouts के लिए, और maximum speed इसकी 9 kmph है, और बहुत ही easily आप अपना goal achieve कर सकते हैं daily, बहुत ही light है, foldable है, और one of the best treadmill है, इंडिया में, जो की space saving design के साथ हाती है, LED display है, जो की आपको accurate speed शो करेगा, और advanced shock absorption system है, stylish motor design के साथ, साथ ही साथ यह बचों के लिए और elder लोगों के लिए भी बहुत ही जादा फायदे मन्द है, अब हम इसके key features के बारे में बात कर लेते हैं, इस treadmill में आपको 2.0 HP DC motor में लेगी lifetime frame warranty है, safe running with protection clip है, जो पहली वाली treadmill में भी थी, इसमें भी है, backs consumer weight जो यह ले सकती है, वो है 100 kg, safe है, user friendly है, इसका service support यानि की customer support बहुत अच्छा है, manual incline है, intense workout के लिए LCD display है, speed इसकी 14 km per hour तक जाती है, और 12 preset programs है, efficient workout के लिए, अब हम इसके pros and cons देख लेते हैं, जो चीज़े मुझे अच्छी लगी इस treadmill में वो है, कि यह half full हो जाती है, और बहुत ही जादा smooth है, space saving है, और इसमें suitable area है, water bottle और mobile के लिए, handle buttons हैं, जो कि बहुत ही असानी से आपको jogging में help कर सकते हैं, motor performance इसकी अच्छी है, और बहुत ही कम noise करती है यह, और अब हम इसके cones देख लेते हैं, जो चीज़े मुझे इस machine में सही नहीं लगी या add होनी चीए थी, वो है कि इसके buttons जो हैं वो जादा friendly, user friendly नहीं है, और आप अपना phone नहीं connect कर सकते हैं, इसके साथ Bluetooth के through, इस machine में voltage stabilizer नहीं है, तो आपको एक अलग से voltage stabilizer लेना पड़ेगा, 220V का जो आपकी PowerMax Health TD M1A1 को खराब ना करें, treadmill है Spire Knot Fitness STH-1200, यह एक automatic treadmill है, जो well suited है home use के लिए, compact है, क्यूंकि इसका design और weight बहुत कम है, और यह सरफ 29 kg वे करती है, इसके design की वज़े से, और इसकी decent powerful motor, जो 1.75 HP की है, peak इसका 3 HP है, और speed limit इसकी 12 km per hour है, यह बहुत ही जादा suitable है, walking के लिए और mild jogging sessions के लिए घर पे, running area इसका अच्छा है और wide है, साथी साथ इसमें shock absorbers भी है, जो आपको slip नहीं करने देंगे, anti-slip fold air belt है, इसमें जो आपके slipping को बहुत ही जादा, slipping chances को बहुत ही जादा कम कर देता है, belt बहुत soft और comfortable longer sessions के लिए, तो अब हम इसके key features के बारे में बात कर लेते हैं, 1.75 continuous to peak 3.0 HP motor है, इसमें 100 kg maximum weight limit है, 12 km max speed limit है, lifetime warranty है frame पे, 1 year warranty है parts पे और 3 year warranty है motor पे, running surface इसका 44 inches into 16 inches है, speed ranges from 1 to 12 km per hour and 12 preset programs भी मिलेंगे इसमें, अब हम इसके pros and cons के बारे में बात कर लेते हैं, तो जो चीज़े मुझे इस treadmill में अच्छी लगी वो यह है कि इसका running area बहुत जादा अच्छा है, lightweight है, compact है, बहुत ही असानी से fold हो जाती है, और बहुत ही असानी से हम इसे transport कर सकते है, utility options बहुत सारे है, cup holder है जैसे इसमें, और USB port है, charging के लिए, बहुत ही अच्छा build or design है, जो चीज़े मुझे लगा कि इस treadmill में नहीं है, या होनी चाहिए थी, या अगर है तो अच्छी नहीं लगी, वो यह है कि इसमें inclination नहीं है, speed और weight इसका बहुत कम है, और मतलब speed और weight limit जो है, इसकी बहुत कम है, heart rate sensor है, लेकिन वो accurate results प्रोवाइड नहीं करता, नेक्स treadmill के अब हम बात कर लेते हैं, जो है power max fitness tdm 97, एक all new model है जो इंडिया में launch हुआ है power max की तरफ से, और इसमें 1.0 CHP motor है, smooth ride के लिए, display है, जो की distance cover शो करता है, आपकी current speed, heart rate और calories burnt भी शो करता है, अगर आपके पास gym जाने का time नहीं है, तो ये machine आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छी है, ये treadmill आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छी है, home use के लिए, क्योंकि ये space saving feature के साथ आती है, और बहुती अच्छा और comfortable running area है, तो अब हम इसके key features देख लेते हैं, lifetime frame warranty है, 1 year part पे 3 year motor warranty है, LED display है, जो show करता है, calories, bond, speed, distance, time, pulse और incline, 1.8 mm की multiply weave running belt है, mobile और tablet holder है, इस machine में, maximum user capacity जो ये ले सकती है, वो है 90 kg, और heart rate sensor है, जो आपकी grip detect करेगा, और heart rate show करेगा आपको screen पे, बहुती easily fold हो सकती है, और अराम से closet में store भी हो सकती है, अब हम बात कर लेते हैं, इस machine के pros and cons के बारे में, जो वो चीज़े जो मुझे इस machine में अच्छी लगी हो ये है, कि बहुत reasonable price है, MP3 connection है, roller है, यानि transportable है, बहुती great choice है, walking और running के लिए, compact है, foldable है, और बहुती सुन्दर design और look है इसका, अब हम बात कर लेते हैं, इसके cons के बारे में, जो चीज़े मुझे इस machine में अच्छी नहीं लगी, या होनी चाहिए थी, they must be added, वही है कि belt की width बहुत ज़ादा narrow है, motor अवास करती है, इसकी बहुत ज़ादा speed variation नहीं है इसमें, और speakers इसके और ज़ादा अच्छे हो सकते थे, तो अब हम बात कर लेते हैं, अपनी next treadmill के बारे में, जो की last भी है, और वो है Cocato WP100, Cocato WP100, एक ultra slim motorized treadmill है, जो की best of the treadmills है, और newly launched है इंडिया में Cocato की तरफ से, 4.5 HP peak DC motor है, इसकी बहुत ज़ादा noise नहीं करती, weight capacity इसकी 120 kg है walking के लिए और 90 kg है running के लिए, LED display है, जो की remote से चलता है, और आप उससे अपना speed track कर सकते हैं, time, decent, calories, burnt और heart rate भी track कर सकते हैं, ultra slim running board है, जो allow करेगा walking और jogging बहुत ज़ादा easily, आप connect कर सकते हैं अपने treadmill को अपने phone के साथ अगर आप बहुत ज़ादा बोर हो रहे हैं, walking, workout करते वक्त, अब हम इसके की features देख लेते हैं, weight capacity 120 kg है walking के लिए, 90 kg है running के लिए, speed इसकी 1 to 8 km per hour ही है, motor power इसकी 2.25 hp से लेके, 4.5 hp peak है, running surface 44 inch into 16.5 inches, LED display है, जो remote control से चलता है, और warranty 2 year, motor warranty है, 1 year parts पे और lifetime frame warranty है, अब हम इसके प्रोश देख लेते हैं, तो वो चीजे जो मुझे इस machine में अच्छी लगी, वो यह है कि ultra slim design है, smart और modern technology treadmill है, motor power अच्छा है, bluetooth और app supported है, और 100% pre-installed है, वो चीजे जो मुझे अच्छी नहीं लगी, या add होनी चाहिए थी, वो यह थी कि इस machine की speed बहुत ही ज़्यादा कम है, और cushion support नहीं है, तो आप नी pain से सफर कर सकते हैं, Okay, so that's all for today guys, I hope आप लोगो को video पसंद आयोगा, and if you are thinking to buy any of these machines, link is provided in the description box, thanks for watching, do subscribe our channel and share with your friends.